हेलो बच्चों, आज हम एक नई कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है अंडे का फंडा और ऑथर हैं Aparma Athreya. छः साल की काव्या को चिड़ियों के साथ खेलना बहुत पसंद है। उसे अपने खेत में गाय को खिलाने में बहुत मज़ा आता है। एक सुबह उसने ज़ोर से आवाज़ लगाई, नमस्ते। दादी ने आवाज़ लगाई, काव्या, अंडे गिनने में ज़रा रघु की मदद कर दो। फिर रघु अंडे गिन रहा था, एक, दो, तीन, चौदह। ओए मेरी चप्पल नीचे रखो अभी इसी वक्त। तो फिर से गिनने लगा, बारह, तेरह। ओए मैं तेरह पर था या बारह पर था? रघु सोच में पड़ गया। रघु ने सारे अंडे टोकरी से बाहर निकाले और एक बार फिर से गिनने लगा, एक, दो, सोलह। पुनीत मेरी साइकिल को मत छुओ। पंद्रह, सोलह। अरे नहीं, मैं कहाँ था? उसने काव्या से कहा, अभी मैं सारे अंडे इकट्ठा कर लेता हूँ, हम गिनती बाद में करेंगे। काव्या बोली, मैंने स्कूल में गिनती करने का एक सरल तरीका सीखा था। तुमको बस एक से दस तक गिनती करनी है। बड़ी संख्या गिनना तो कठिन है, लेकिन छोटी संख्या गिनना आसान है, है ना? रघु बोला, हम्म हम्म, मैं तो करोड़ तक गिन सकता हूँ, लेकिन दस तक गिनना तो बहुत सरल है। बस अंडों को एक टोकरी में रखो और फिर एक नई टोकरी ले लो, फिर से एक से दस तक गिनती करो। अब तुम्हारे पास दस अंडों वाली कई टोकरियाँ हो जाएंगी। रघु ने काव्या को देखकर मुंह बनाया। रघु ने दस अंडे गिने और उन्हें टोकरी में रखा। फिर उसने दूसरी टोकरी ली और उसमें भी दस अंडे रख दिए। उसने उतावलेपन में कहा, मैंने सारे अंडे इकट्ठे कर लिए हैं। क्या तुम बता सकती हो कि हमारे पास कितने अंडे हैं? हम्म बताइए। रघु ने सारे अंडे पांच टोकरियों में इकट्ठा कर लिए। हर टोकरी में दस अंडे हैं, तो बताइए कि कुल मिला के कितने अंडे हैं? हम्म सोचिए, हिसाब लगाइए।